शराब या नशे का सेवन एक श्राप है, सामाजिक अभिशाप है। इससे राजस्व की वसूली तो शासन को बहुत होती है, लेकिन जिंदगियां और घर किस प्रकार बर्बाद होते हैं, आइए आज देखते हैं इसकी एक बानगी कि Chhattisgarh में शराब किस प्रकार सामाजिक एवं आर्थिक नुकसान यहाँ के लोगों को पहुँचा रही है। Chhattisgarh प्रदेश में दाऊ आनंद कुमार, जो कि Chhattisgarh राज्य के निर्माता भी माने जाते हैं, Chhattisgarh राज्य के निर्माण के लिए उन्होंने काफ़ी संघर्ष किया है, कि तत्वाधान में एक निरंतर धरना जारी है, प्रदर्शन जारी है, जो रोज़ शाम को साढ़े पाँच से साढ़े छः बजे ये लोग अखंड धरने पर बैठते हैं। अभी जो अखंड धरना है, इसमें क्या उद्देश्य है?
इसमें तो सबसे पहले तो पूर्ण शराबबंदी हो और दूसरा जो प्रदेश स्तर पर भ्रष्टाचार है उसका निराकरण होना चाहिए। भ्रष्टाचार मुक्त, शराब मुक्त Chhattisgarh की हमने परिकल्पना की थी, लेकिन दृश्य ठीक विपरीत है। इस धरना की प्रेरणा से और जगह जगह शराब विरोधी आंदोलन प्रारंभ हो रहे हैं, विशेषकर महिलाओं के द्वारा। तो यह इस धरने की सफलता का प्रारंभिक स्वरूप है।
मैं ये चाहता हूँ कि Chhattisgarh में पूर्णतः शराबबंदी हो अन्य प्रदेशों की तरह, ताकि लोग अन्य बुराइयों को छोड़ करके और सामाजिक आर्थिक रूप से संपन्न हो, सुखी संपन्न जीवन परिवार चला सकें। शराब पर पूर्णतः पाबंदी लगाई जाए, भले ही शासन को इसका आर्थिक रूप से नुकसान हो। India अनहर्ड के लिए मैं Sarwat Naqvi, रायपुर, Chhattisgarh से।